साला मुझे भी इन लोगों का गाना सुन करना अब रोना आ रहा है, आखिर करे तो करे क्या। मुझे भी उम्मीद था कि जैसे खेसारी लाल यादव भोजपुरी के लिए कर रहे हैं ना, वैसे ही पवन सिंह भी भोजपुरी के लिए करेंगे और भोजपुरी के मिलकर कुछ अच्छा लेवल पे लेके जाएंगे। लेकिन साला जब से मैं सोशल मीडिया पे जबकि यूट्यूब खोल रहा हूँ ना, फेसबुक खोल रहा हूँ ना, साला खाली मेरे को देखने के लिए मिल रहा है कि साली में बांट ला भाभी के चाट ला। मतलब ये क्या है भाई? पवन सिंह जो कि इतना घटिया घटिया गाना गा रहे हैं ना अभी फिलहाल में, जो कि अब जो कि लग रहा है मुझे कि अब पवन सिंह सोच ही लिए हैं कि ना खेलेंगे ना खेलने देंगे, जो खेल है उस खेलवे को बिगाड़ देंगे। एक तो भोजपुरी को आगे बढ़ा सकते नहीं हैं तो भोजपुरी को नीचे गिराने में लग गए हैं और गाना गा रहे हैं कि साली में बांट लो भाभी के चाट लो। यानी एक तो साला जो कि चंदन चंचल ढोड़ी चाटना स्टार था कि वो खाली चाटने के फेर में था, लेकिन अब देख रहे हैं पवन सिंह को कि ये भी सिर्फ ढोड़ी तो फलाना, मतलब कि जितना भी होली में जो कि गाना लेकर आ रहे हैं ना, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि होश में गाना गा रहे हैं कि साला ये कुछ भी, मतलब जो मर्जी सो। एक तो भोजपुरी को आगे बढ़ाने के लिए बड़े बड़े लोग अब जो भी भोजपुरी इंडस्ट्रीज के सुपरस्टार लोग मिल के कुछ करना चाह रहे हैं, लेकिन ये पावर स्टार पवन सिंह इनको बोला जाता है, बोला जाता है कि सरस्वती पुत्र हैं पवन सिंह। अब जिस लेवल का गाना गा रहे हैं ना पवन सिंह, तो मुझे नहीं लग रहा है कि अब अगर ऐसे गाते रहे ना पवन सिंह तो आगे नहीं कोई बोलेगा कि पवन सिंह सरस्वती पुत्र हैं, उनके आवाज़ में दम है। क्योंकि भाई आपके आवाज़ से अच्छे अच्छे गाने शोभा देते हैं, जो कि इतना निर्लजता वाला गाना गाइएगा ना तो जो आपको लोग जो कि भोजपुरी का एक बहुत बड़ा लेवल मानता है ना, आपको नीचे वाला लेवल समझने लगेगा। भोजपुरी में अच्छा कीजिए, एक क्या मतलब कि जो मर्जी जो से गाते रह रहे हैं कि आपके पास गाने नहीं है महाराज। होली में जाके देखिए नीलकमल सिंह का गाना, देखिए कितना अच्छा अच्छा लेके गाना आ रहे हैं नीलकमल सिंह। लेकिन साला जब भी हम सोशल मीडिया खोल रहे हैं ना, हम सोचते हैं कि अब तो चलो भोजपुरी में विवाद कम होगा, अब सब स्टार अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन विवाद कराने के लिए कोई राजनीतिक मुद्दे पे गाना गा दे रहा है तो कोई अश्लीले गाना गा दे रहा है। अब बताइए पवन सिंह को लोग जो कि पावर स्टार बोलते हैं, अब ऐसा ऐसा गाना गाएंगे तो लोग पावर स्टार समझेगा? कभी नहीं समझेगा। वहीं देखिए ना खेसारी लाल यादव को, जो कि एक से बढ़कर एक गाना जो कि भोजपुरी इंडस्ट्रीज में लेके आ रहे हैं। और फिल्म का बात करें तो भाई संघर्ष जैसा मूवी, फरिश्ता जैसा मूवी बनाने वाला अगर कोई व्यक्ति का नाम है तो खेसारी लाल यादव। और मुझे नहीं लग रहा है कि इनके जैसा अभी भोजपुरी इंडस्ट्रीज में कोई सुपरस्टार है एक्टिव जो कि भोजपुरी के लिए भोजपुरी को आगे बढ़ाने का प्रयास करे। एक एक बार इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और पेज को फॉलो कर लीजिएगा। आप लोग बताइए कि पवन सिंह को आखिर क्या हो गया है भाई कि सिर्फ खाली गंदा गंदा गाना, लगातार गंदा, कभी कुछ भी तो कभी कुछ भी, कभी साली में बांट ले रहे हैं तो कभी भाभी को चाट ले रहे हैं। आखिर एक क्या चल रहा है? एक एक बार शेयर लगाइए और बताइए कि भोजपुरी को कितना आगे लेके जाएंगे पवन सिंह।